राधे कृष्ण फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल Yash Chetna में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए motivational वीडियोस लेकर आती हूँ। ऐसे मोटिवेशन कभी-कभी सोसाइटी से जुड़े होते हैं, कभी धर्म से जुड़े होते हैं, कभी आस्था से जुड़े होते हैं। और इन सब में मैं आपसे सिर्फ एक ही बात कहती हूँ, यदि आपको, आप उनको लाइक करते हैं, आप उनको फॉलो करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कीजिए। मेरी तरफ से कोई कंपल्शन नहीं है। ये नहीं है कि मधु ने कहा इसलिए करना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैं आज भी एक motivational वीडियो लेकर आई हूँ। आजकल एक बहुत बड़ी समस्या चल रही है। आज के समाज में एक बहुत बड़ी समस्या ये है कि जब बहू घर पर आती है, बेटे की शादी होती है, बहू घर पर आती है, तो हम बहू से एक्सपेक्ट करते हैं कि उसको सब काम आना चाहिए, उसको नौकरी भी करनी चाहिए, उसको डांस भी आना चाहिए, उसको अपने पति के साथ पार्टीज़ में जाना भी आना चाहिए और घर के भी सारे काम, झाड़ू पोंछा बर्तन सब कुछ आना चाहिए। पर फ्रेंड्स, क्या आपने कभी इस बात की तरफ ध्यान दिया है कि यदि बहू को ये सब कुछ नहीं आता है तो इसकी रिस्पॉन्सिबल कौन? हम खुद इसके रिस्पॉन्सिबल हैं फ्रेंड्स। चलिए मैं आपको एक छोटी सी घटना से इस बात को बताती हूँ। मेरे जो फैमिली फ्रेंड हैं जुगल किशोर जी, उनके घर के पास में एक लॉयर, वकील रहा करते थे। उनके, उनका लड़का भी पढ़ लिख कर लॉयर बन गया, तो उन्होंने उसका शादी निश्चित कर दी। और शादी उन्होंने उसी शहर में रहने वाली एक लड़की से कर दी जो कि उनसे, उनके घर से थोड़ी सी दूर पर रहा करते थे। उस लड़की के फादर भी जॉब किया करते थे और मदर हाउसवाइफ थी। उस लड़की के दो भाई थे और वो खुद। तो कभी-कभी आते जाते क्या किया उन्होंने, वकील साहब ने उनके घर चले गए एक आधी बार। ए, तो उनके घर गए तो वकील साहब ने जाकर देखा, लॉकडाउन पीरियड तो चल ही रहा, आप लोग को पता ही है, तो लॉकडाउन पीरियड तो चल रहा था, तो उन्होंने जाकर देखा कि घर में पति देव तो सोफ़ा पे बैठे न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे और दोनों लड़के टीवी देख रहे थे और उनकी बिटिया अंदर रूम में सो रही थी और जो उनकी मदर थी, मतलब बिटिया की माँ, वो पोंछा लगा रही थी। वकील साहब ने कुछ नहीं कहा, वो गए, माँ ने पोंछा छोड़कर और उनके लिए चाय बनाई और उनको चाय पिला दी और वो वापस आ गए। कुछ दिनों बाद वकील साहब फिर गए, पता नहीं उनके क्या मूड में, एक्चुअली वो वकील साहब के रास्ते में पड़ता था, उनकी कोर्ट से घर के बीच में वो घर पड़ता था। तो ऐसा होता ना, रिश्तेदारी जुड़ गई है तो इंसान सोचता है चलो चले ही जाता हूँ, तो यही सोच के वो उसमें गए, उनके घर पे गए। अब क्या हुआ, वहाँ जो घर पर गए वो, तो उन्होंने देखा, इवनिंग इवनिंग टाइम था, हाँ शाम का समय था करीब करीब। तो उन्होंने देखा कि जो उनकी बिटिया है, जिससे कि उनके बेटे का रिश्ता तय हुआ, वो बिटिया सोफ़ा पर बैठी हुई थी आराम से और उनके दोनों लड़के ट्यूशन पढ़ रहे थे। उनके जो समधी साहब थे वो भी अपनी बेटी के साथ ही बैठे हुए थे, दोनों जने कोई सीरियल देख रहे थे। और जो उनकी माँ थी, बिटिया की माँ, जो बिटिया उनके घर की बहू बनकर आने वाली थी, उस बिटिया की माँ अंदर किचन में खाना बना रही थी। वकील साहब ने दूसरी बार इस चीज़ को देखा, उन्हें ये चीज़ बहुत बुरी लगी। जब पहली बार गए थे तो माँ झाड़ू पोछा कर रही थी, बेटी अंदर रूम में सो रही थी। जब दूसरी बार आए तो बेटी टीवी देख रही है और माँ अंदर खाना किचन में खाना बना रही है। उनको बड़ी अजीब सी बात लगी है कि ऐसा कैसे है कि बेटी से ये लोग कोई काम ही नहीं कराते हैं। तो वो सोचते सोचते रहे सोचते रहे, फिर उनके लिए चाय नाश्ता बनकर आ गया। बेटी उठी नहीं, बेटी ने उठकर अपने ससुर के पैर छू लिए, होने वाले ससुर के चरण स्पर्श कर लिया और फिर वहीं बैठ गई और उनके साथ ही बैठकर टीवी देखने लगी। माँ अंदर से खाना बनाना छोड़कर वकील साहब के लिए चाय वगैरह बना कर लेकर आई और उनको चाय दे दी। वकील साहब सोचे शायद मेरे से कोई गलती हो गई हो, हो सकता है मैं मेरे समझने में कोई मिस्टेक रह गई हो। तो वकील साहब ने टेस्ट लेने के लिए एक बार फिर उनके घर गए। जिस लड़की को वो बहू बना के लाने वाले थे उस घर में वो दोबारा से गए। इस बार जब गए तो दोपहर का टाइम था, लंच हो चुका था। आ, को, कोरोना के चलते मेड वेड सबने निकाल ही रखी थी। जब वो घर गए तो आ, उनके समधी साहब घर पर नहीं थे, ऑफिस में थे। वो घर पहुँचे, उन्होंने अपनी जाकर और उन्होंने देखा कि वो लड़की जो उनके घर बहू बनकर आने वाली वो सो रही थी और माँ बर्तन मांज रही थी। ये सब देखकर वकील साहब का माथा ठनका। उन्होंने कहा, जो लड़की अपने घर में कोई काम नहीं करती वो मेरे घर आके कैसे काम करेगी, वो अपने घर को कैसे संभालेगी? ये जो घर जहाँ पर वो शादी होकर आएगी ये उसका अपना घर होगा। तो जो जहाँ पर उसने जन्म लिया वहाँ वो काम नहीं कर रही है, वहाँ माँ बाप उसको काम करना नहीं सिखा रहे हैं, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं सिखा रहे हैं। तो दोस्तों, वकील साहब तो सोच में पड़ गए। वकील साहब घर गए, घर जाकर उन्होंने अपने समधी को फ़ोन किया कि समधी साहब, I am very sorry, आपकी बिटिया को मैं अपने घर की बहू बनाकर नहीं ला सकता। तो समधी साहब बड़े हैरान हुए, बोले क्या हुआ वकील साहब, किसी ने कुछ कह दिया आपसे? हम आपको जो आप कह रहे हो, जैसा आप कह रहे हो वैसे ही हम शादी करने के लिए तैयार हैं, फिर भी आप क्यों मना कर रहे हैं? बोले देखिए जी, ये जो लेन देन वगैरह है ये सब कुछ तो हाथ का मैल है, सब कुछ हाथ का मैल है, सब कुछ आएगा और चला जाएगा। पर जिस लड़की को मैं घर में लेकर आ रहा हूँ उस लड़की के अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम की चीज़ ही नहीं है।
कोरोना, वो लड़की की शादी होने वाली है मतलब कि अच्छी खासी बड़ी है वो आपकी बिटिया। अपने घर में अपनी माँ को मैंने देखा जब झाड़ू पोछा लगा रही तो वो सो रही है, खाना बना रही तो वो टीवी देख रही है, बर्तन मांज रही तो वो सो रही है, मैगजीन्स पढ़ रही है, नॉवेल्स पढ़ रही है। तो जो जिस लड़की के मन में अपनी माँ के लिए फीलिंग्स नहीं है, उस लड़की के मन में अपनी सास के लिए कहाँ से फीलिंग्स आएंगी? इसलिए I am sorry समधी जी, मैं आपकी बिटिया से शादी नहीं कर सकता, आपकी बिटिया से अपने बेटे की शादी नहीं करवा सकता, I am very sorry. और ये कहकर उन्होंने फ़ोन रख दिया। इस बात को उनको सोचने के लिए मजबूर कर दिया। हम अपनी बेटियों को घर में बहुत सिर चढ़ा कर रखते हैं, नहीं अगले घर जाएगी काम करेगी, पर अगले घर जाके काम तो तब करेगी ना जब हम उनको काम करना सिखाएंगे। फ्रेंड्स, मेरी मम्मी ने तो हमारे साथ ऐसा नहीं किया, उन्होंने तो हमें हर एक काम करना सिखा दिया था। खाने बनाना, सिलाई बुनाई, कढ़ाई और घर के जो छोटे मोटे काम, झाड़ू पोछा बर्तन, हर काम उन्होंने इतना अच्छे से हमें सिखा दिया कि हम लोग जब शा, शादी होकर आए तो कोई परेशानी नहीं हुई, न हमारी सास को हमसे कोई परेशानी हुई और एडजस्ट होने में हमें भी कोई परेशानी नहीं हुई। तो बस मैं एक रिक्वेस्ट ही कर सकती हूँ सभी मदर्स से कि अपनी बेटियों को लाड़ प्यार कीजिए, पर सिर पर मत चढ़ाइए। उनको इतना शिक्षा दे दीजिए कि जब वो अब शादी होकर अपने घर जाती हैं तो उनको कोई तकलीफ़ ना हो। उनकी उस तकलीफ़ को ध्यान में रखकर उनको शिक्षित कर दीजिए। केवल एजुकेशन ही नहीं, ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन ही नहीं, बल्कि घरेलू शिक्षा भी दीजिए। घर में किस तरीके से एक दूसरे के साथ व्यवहार करना है और किस प्रकार से उस घर को अपनाकर और उस घर को भी, उस घर में जाकर भी बहू ना बने, बेटी बनकर रहें। और इस मामले में मैं बहुत लकी हूँ, मेरी बहू भी ऐसी ही है, वो मेरी बेटी की तरह रहती है, मुझे बिल्कुल ऐसा महसूस ही नहीं होता है। वो भी, उसको भी सारे काम आते हैं और बहुत अच्छे से एडजस्ट कर लेती है वो भी। So friends, Radhe Krishna, see you soon.